हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल गाईज आप सब में कई लोगों ने या फिर मैं ये कहूं कि आल्मोस सभी लोगों ने रिक्वर्स तो टेस्ट किया ही होगा और जेनरली ये जो रिक्वर्च है ये अर्वी के पत्तों से बनाया जाता है और बहुत ही फेमस डिस है इस ये जो रिक्वर्च है वो मैं बनाने जारी हूँ चलाई के साग से गाईज ये जो सीजन है ना इसमें भर भर के चलाई का साग आता तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी रसोई में इसकी ये नई रेसिपी ट्राई की जाए और यकीन मानिये फ्रेंड्स बहुत ही डिलिशस बन हम राई के चलाई स्वाच अ माथ2 डीमीन योटली में ऐफ जाने था सोगल थि जुकल रिक्वर्च कर ते तो मैंने सोग मिबच करेंगा क्याया है तुम नैंते हैं तो और यह सब्सक्तों के लेरा पर दॉरा की दशेड़ी शेम मीड़ी है आप शलाउज अ कि делать का शच्वर अच्छे से दो से तीन पाने से वाश करके ले लिया है फ्रेंड्स यह जो रिक्वच बनाने जा रही हूं यह थोड़ा डिफरेंट स्टाइल है बैसिकली यह आजमगड की साइट बनता है इस टाइब का रिक्वच तो रिक्वच बनाने के लिए आपको मैंने चलाई का साथ दिखा दिया आप उसके अलावा मैं और कौन-कौन से चीज़ों मैं आड़ करूं ही वो मैं आपको दिखा देती हूं तो यहां मैंने ले रखा है 100 ग्राम के आसपास चने की दाल और 100 ग्राम के आसपास उरत की दाल इन दोनों दालों को मैंने अच्छे से धो कर 4-5 घंटे के लिए भीगो कर ले लिए देख सकते हैं काफी अच्छे से भीग गई है हमारी दाल यहीं परिसमे में अड्ट करूंगी यह 15 घ्राम के आसपास बेसल और यह जो दाल है इसे हम ग्राइन करेंगे, दर दर सा तो इसको जब हम पीसेगे तो उसी के साथ हम पीसेगे यह एक कप, मैंने पोहा जो हता है पतलावाला जससे हम पोहा बनाते हैं उसको मैंने ले लिया अच्छे से 2 पाने से धोके इसको मैं इसके साथ पीस लूँगी ताइस यह जो पोहा है इसको डालने से फायदा क्यों होगा जब हम रिक्वच को राइक करेंगे या सालो फ्राइक करेंगे तो हमारा जो रिक्वच वो बहुत ही कुरपुरा बनेगा पोही कि जगह चावल भी ले सकते हैं। चावल का अंटा भी ले सकते हैं। लिए तो और छाहिए आपको जाय को लिए ,अidade को जोङ हुआ ilा तो और अछी बात है। दस से बारा कलिया नहसन की यहीं पर मैंने पांच हरी मिर्च और पांच नाल मिर्च ले रखा है यह जो रिकुबाच है ना यह थोड़ा चटपटा तीखा ही पसंद आता है तो इसलिए मैंने मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी जादा ले रखी है आप अपने पेस्ट के अब नेक्स टैब हमारा दाव को ग्राइंड करना है तो मैंने चलाय की पतों में पिजी हुई दाल पोहा सारे मसाले आड़ करके बहुत अच्छ से मिक्स कर लिया है यहीं पर मैंने इस्टेनर ले रखा है क्योंकि यह जो रिक्वच है इसको हम स्टीन करेंगे पहले उसके बास चैलो फ्राइए यह जैसा आपको पसा तो वह हम करेंगे तो इसे मैंने ग्रीस करके लिया है आब हम छोटे-छोटे रोल बनाकर इसमें रखते जाएंगे हमने सारे रिक्वच को इस तरह से रोल करके इस टेनर पर रख लिया है अब हम इसे स्टीम करेंगे अब हम हम रिक्वच को स्टीम कर लेते हैं तो इसे एक प्लेट से ढख देते आँ अब हम इसे लोडो मेडियम फ्लैम पर अच्छे से पकने तक पकाएंगे अब हमें जब यह चेक करता हूं कि कम तर पकाना है तो स्टार्टिंग में 20 मिट इसे हम ऐसी बॉल होने देंगे उसके बाद हम क्या करेंगे टूथपिक से चेक करेंगे अगर टूथपिक हमारे क्लियर निकल रही है अच्छे से इसका मतलब है कि जो हमारे रिक्वच है वो गुमत अच्छे से कुख हो गया है तो अब हम इसे स्टीम होने ने देते हैं अब मैं आपको चेक करके दिखाती हूं यह देखिए कितनी एजली यह पूथ पे नमारा इंसर्ट हो रहा है और बिल्कुल क्लिकिन होके निकल रहा है तो हमारे यह जो रिक्वच है वो बॉल्ड होकर रेडी है अब मैं फ्लेम को आफ कर दूँगी और इसे थंडा होने जब तक यह ठंटा हो रहा है तो अब यह फ्राइब होने के लिए रेडी है अब हमेने पीसेस में कट कर लेते हैं उसके बाद हमें शैलो फ्राइब करेंगे दूब आप यह थितने हमें खाने है उतने मैंने रिक्वच को कट कर लिया है आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहा है डिलिशस से वैसे आप इनको ऐसे बीड करके भी खा सकते हैं लेकिन जब आप इसे शैलो फ्राइब या दी निए करते हैं तो इनके टेस्ट और ज रिकवच को सेलो फ्राइ करने के लिए मैंने फ्राइपन में दो से ढ़ाई चम्मच पुकिंग ओड ले दिया है और ओल हमारा गर्म हो गया है तो अब हम इसी में यही पर डालेंगे यह रिकवच जितने फ्राइपन में आ सकते थे मैंने उसमें रिकवच के पीसे फ्राइपन में डाव लिए है अब हम इन्हें दोनों साइट से मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्प होने तक सालो फ्राइ करेंगे अब देख सकते हैं जो रिकवच है वो काफी अच्छे से फ्राइप हो चुकी है कितनी क्रिस्प लग रही है तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे तरह से बाकी सारे भी फ्राइप कर लेते हैं उसके पाद आपको सर्व करके दिखाएंगे फ्रेंड्स चुलाई के साथ का रिकवच बनकर रेडी है गाइस बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं ये रिकवच और मैंने इससे सर्फ किया है टोमाटो कैचप और आम की चटपटी चटकारे दाश चटनी के साथ तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर में ये नई रे रेइसपी का यूजर करेंगे इसी रेइसपी से अपने घर में रिक बनाएंगे चाहे वह अर्वी के पत्ते का हो या चौलाईगों पालक का किसी इचीज का हो बट आप रेसिपी यही चूस करेंगे तो आपको मेरा रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके बताएं और मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए थांक यू प्लीज लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब